चलो। Good morning class.
Good morning sir.
मैं धनंजय कुमार संकल्प एकेडमी चांपा में आप लोग का फिर से स्वागत करता हूं। तो पिछले क्लास में हम लोग देख चुके थे छत्तीसगढ़ के बारे में। छत्तीसगढ़ के बारे में आप लोग का डिमांड था। क्या डिमांड था कि सर पांच नए जिलों का गठन निर्माण अधिसूचना का डेट जानना है, सब बोले थे। तो आज लेकर आया था मैं आप लोग की मांग के अनुसार हमारे छत्तीसगढ़ में पांच नवीनतम जिलों के अधिसूचना कब हुआ, गठन कब हुआ और उसका
घोषणा
घोषणा कब हुआ। ठीक है, इतना मैं आप लोग के लिए लेकर आया हूँ। कौन से राज्य के अंतर्गत? छत्तीसगढ़ राज्य अंतर्गत। हमारे छत्तीसगढ़ राज्य में इसमें से दो से तीन क्वेश्चन, चार क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन भी बन सकता है, लेकिन फिक्स है आप लोग का नवीनतम जिलों से पांच क्वेश्चन आना तय है। ठीक है, मैं दावे से बोल रहा हूँ, इसको पढ़ते चलना है, अच्छे से बनाते चलना है, ठीक है, समझते चलना है। इसको हमें रटना नहीं है, समझना है कब बना, कहाँ बना, कैसे बना। ठीक है, चलो देखते हैं। सबसे पहले इसके हम लोग क्या बना लेते हैं, एक डायग्राम बना के देखते हैं। किसका डायग्राम? छत्तीसगढ़ का आप डायग्राम बना लो। देखो इधर, ठीक है, ये छत्तीसगढ़ का डायग्राम समझ लो, यह है आपका छत्तीसगढ़। ठीक है, इसको समझ लो आप, ये छत्तीसगढ़ है। तो छत्तीसगढ़ में हम लोग देख लेते हैं नवीनतम जिलों के बारे में। किसके बारे में? नवीनतम पांच नए जिलों। ठीक है, पांच नए जिलों के बारे में जानते हैं। तो देखो, सबसे पहले हमारा जो ये छत्तीसगढ़ में पांच संभाग आते हैं। क्या क्या संभाग? रायपुर संभाग, ठीक है, दुर्ग संभाग, बिलासपुर संभाग, सरगुजा संभाग, बस्तर संभाग, पांच संभाग आते हैं।
दुर्ग संभाग सरगुजा बस्तर
देखो इधर हमारा क्या है, नीचे कौन सा है हमारा? बस्तर संभाग। ऊपर में देखो इसको दो संभाग से डिवाइड कर दो, ये आपका दुर्ग संभाग, ये आपका रायपुर संभाग, और ये ऊपर वाला जस्ट आप लोग का बिलासपुर संभाग। क्लियर है इतना? इसका आप लोग को मैं निर्माण पिछले क्लास में बता चुका था। ठीक है, रायपुर बस्तर संभाग का निर्माण कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यासी। कितने में हुआ था? उन्नीस सौ इक्यासी।
उन्नीस सौ इक्यासी।
बस्तर संभाग का निर्माण हुआ था आपका उन्नीस सौ इक्यासी। बस्तर संभाग के अंतर्गत अभी वर्तमान में सात जिले आते हैं। कितने जिले आते हैं? सात जिले आते हैं।
सात जिले
यह है आप लोग का दुर्ग संभाग। अभी वर्तमान में दुर्ग संभाग के अंतर्गत कितने जिले आते हैं? सात जिले आते हैं। ठीक है, अगर पूछ देगा अट्ठाईस जिलों के अनुसार दुर्ग संभाग में कितने जिले आते थे करके, तो पांच जिले आते थे। अभी इसमें दुर्ग संभाग में दो नए जिलों का क्या है, गठित किया गया है, दो नए जिला गठन में बना गया, गठन किया गया है। ठीक है, ये दुर्ग संभाग में। तो वर्तमान में यहाँ कितने जिले आते हैं?
सात
सात जिले। सबसे पहले सभी संभाग का निर्माण का आपका वो ये देखो, आपका बस्तर संभाग का निर्माण हुआ था उन्नीस सौ इक्यासी में, रायपुर संभाग बना था अठारह सौ बैसठ में, दुर्ग संभाग बना था आपका दो हज़ार तेरह चौदह में, ठीक है, बिलासपुर बना था उन्नीस सौ छप्पन में, और सरगुजा बना था आपका संभाग 2008 में। ये इनका क्या है आपका गठन है ये, ठीक है। बस्तर संभाग कब बना? उन्नीस सौ इक्यासी। बस्तर संभाग बना आपका उन्नीस सौ इक्यासी, इतना याद रखना है। दुर्ग संभाग कब बना? 2013-14 याद रखना है। दुर्ग संभाग हमारे छत्तीसगढ़ का सबसे नवीन वाला संभाग है। देखो ये अठारह सौ बैसठ याद रखना है। अठारह सौ बैसठ रायपुर संभाग का निर्माण हुआ था। किसका निर्माण हुआ था? रायपुर संभाग का, ठीक है। उन्नीस सौ छप्पन में बिलासपुर संभाग का निर्माण हुआ था। कौन से संभाग का? बिलासपुर संभाग का। 2008 में सरगुजा संभाग का। क्लियर है इतना? इतना याद करते चलना है। जिसमें का सरगुजा संभाग से एक नए जिले का गठन हुआ है, एक ये याद रखना है, ठीक है। बिलासपुर जिला में याद रखना आप लोग, बिलासपुर जिला में कितना, एक कितना जिला है बताओ? एक जिला याद रखना है। कितना जिला? एक जिला याद रखना, ठीक है। और यहाँ से उसके नीचे जस्ट हम लोग देख लेंगे रायगढ़, तो ये हो जाएगा, एक और जोड़ देंगे दो, तो बिलासपुर में कितना याद रखना है? दो याद रखना है। कितना याद रखना है? दो। सरगुजा संभाग में एक जिला नया जिला नया जिला बना है। बिलासपुर संभाग में दो नए जिला बना है, ठीक है। दुर्ग संभाग में दो नए जिला बना है। कितने बना है? दुर्ग संभाग में, दुर्ग संभाग में दो नए जिला, ठीक है। तो दो, दो चार और एक पाँच। तो अभी वर्तमान में 2022 में हमारे छत्तीसगढ़ में पांच नए जिलों का गठन हुआ है। तो देखते हैं कब बना, कब घोषणा हुआ, कब अधिसूचना जारी हुई और कब आप लोग का गठन हुआ, उसी को शुभारंभ भी बोलते हैं, ठीक है। ये हमें याद करते चलना है किसके साथ साथ, ये उसके संभाग के साथ साथ देखते हैं, ठीक है। बताओ हमारे छत्तीसगढ़ में कितने संभाग है? पांच, ठीक है। तो किन कौन से संभाग से और नए नए जिलों का गठन हुआ है?
सरगुजा, बिलासपुर और दुर्ग।
दुर्ग, ठीक है। याद रखना है आप लोग का। सबसे पहले, सबसे पहले देखना सरगुजा में, सरगुजा संभाग में आप लोग का एक नए जिला का गठन हुआ है। कौन से जिले का? आप लोग याद रखना मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर, ठीक है। यहाँ पर आप लोग का बना है मनेन्द्रगढ़, मनेन्द्रगढ़ भरतपुर चिरमिरी, ठीक है। मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर याद रखना है, ठीक है। मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर, ठीक है, भरतपुर एमसीबी याद रखना है। क्या? एमसीबी। एक जिला यहाँ याद रखना है, ठीक है। दूसरा आप लोग का जिला यहाँ याद रखना है सक्ती, ठीक है, सक्ती जिला बना था किससे अलग करके? जांजगीर चांपा से अलग करके, दो जिला हो गया। तीसरा जिला याद रखना है आप लोग को यहीं पर रायगढ़ से अलग करके, ठीक है, यहाँ पर बना सक्ती, ठीक। तीसरा याद रखोगे सारंगढ़ बिलईगढ़, सारंगढ़ बिलईगढ़ बना। और यहाँ दुर्ग संभाग में दो याद रखना, राजनांदगांव को अलग करके, राजनांदगांव को अलग करके ऊपर में बना आप लोग का खैरागढ़,
छुईखदान गंडई।
ठीक है, और नीचे में बना आप लोग का छू, ठीक है, ये खैरागढ़ छुई खदान है, ठीक है, खैरागढ़ छुई खदान और गंडई बना आप लोग का, खैरागढ़ सीजी याद रख लो।
मोहला मानपुर अम्बागढ़।
उसके बाद ये मोहला मानपुर बना आप लोग का, मोहला,
मानपुर अम्बागढ़।
मोहला मानपुर अम्बागढ़ चौकी, मोहला मानपुर अम्बागढ़ चौकी। ये आप लोग का टोटल पांच नए जिलों का निर्माण हुआ है अभी वर्तमान में 2022 में, ठीक है। 2022 में क्या हुआ है? पांच नए जिलों का गठन हुआ है, ठीक है। इसको हम लोग क्रम अनुसार जानते हैं, किसके अनुसार? क्रम अनुसार जानते हैं, ठीक है। देखो क्रम के अनुसार समझते हैं इसको, क्रमानुसार इधर लेते हैं, क्रमानुसार, ठीक है, क्रमानुसार एक साथ अभी के अभी याद करते चलना है सबको टोटल, ठीक है, एक साथ क्रमानुसार में याद रखना। सबसे पहले देखो हमारे छत्तीसगढ़ में 2020 से पहले कितना था, तो 2020 से हमें हमारे छत्तीसगढ़ में 27 जिले आते थे। कितने जिले? 27 जिले। अभी वर्तमान में कितने जिला आता है? 33 जिले आते हैं। 2020 में एक और नया जिला बनाया था बिलासपुर से अलग करके गौरेला पेंड्रा मरवाही, जो कि हमारे छत्तीसगढ़ का 28वां जिला था, छत्तीसगढ़ का 28वां जिला था। तो हमारे छत्तीसगढ़ का 28वां जिला अगर पूछ देगा तो गौरेला पेंड्रा मरवाही, गौरेला पेंड्रा मरवाही हमारा छत्तीसगढ़ का 28वां जिला है, जो कि बिलासपुर जिले से अलग करके बनाया गया था, ठीक है, ये याद रखना। और अभी फिर 2022 में पांच नए जिलों का क्या किया गया, घोषणा किया गया, जो कि देखो क्या की घोषणा किया गया था, क्या क्या बनाया गया था, तो ये याद रखना आप लोग क्रमानुसार। आप लोग का 28 के बाद क्या आता है, 29, 30, 31, 32 और 33, ठीक है, इतना याद रखना आप लोग।
तीस
28वां जिला कौन?
गौरेला पेंड्रा मरवाही।
गौरेला पेंड्रा मरवाही, ठीक है। 28 याद रखना है, 29 याद रखना है, 30 याद रखना है, 31 याद रखना है, 32 याद रखना है और 33, ठीक है। 29 में आप लोग याद रखना। देखो यहाँ पर मैं आप लोग को चित्र बनाते जाता हूँ, जैसा मैं चित्र बनाऊंगा वैसे सेम टू सेम आप लोग को समझना है, जिंदगी भर याद रहेगा, कभी नहीं भूलोगे, ठीक है। देखो मान के लो एक छोटा ये छत्तीसगढ़ बना रहा हूँ, ये आप लोग का छत्तीसगढ़ है, ये छत्तीसगढ़ है, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ में सेम टू सेम मैं बना के बता रहा हूँ आपको, वैसे ही बना के चलना है आप लोग को। देखो छत्तीसगढ़ में सबसे पहले यहाँ पर है हमारा, ये तो नीचे हमारा बस्तर संभाग है। बस्तर संभाग के ऊपर में कौन कौन सा संभाग, ये दुर्ग संभाग, ये रायपुर संभाग। इसके बाद ऊपर में कौन सा संभाग, बिलासपुर संभाग।
बिलासपुर।
ऊपर मेरा अभी सरगुजा संभाग।
सरगुजा।
ये पांचों सरगुजा संभाग के अंतर्गत तीन हमारा क्या बनाया गया, तीन संभागों से अलग करके पांच नए जिलों का निर्माण किया गया है।
निर्माण।
पांच नए जिलों का निर्माण किया गया है तीन संभागों से अलग करके, ठीक। तो तीन संभाग के अंतर्गत कौन कौन से जिले से अलग करके बनाया गया है, ये जानना अति आवश्यक है। तो देखो सबसे पहले तो हम पूरा छत्तीसगढ़ का नक्शा बना लेते हैं सत्ताईस जिलों के अनुसार, सत्ताईस अट्ठाईस जिलों के अनुसार, अट्ठाईस जिलों के अनुसार सबसे अट्ठाईस जिलों के अनुसार सबसे पहले क्या बना लो, एक मैप बना लो, ठीक है। देखो सब मैं पहले पहले बता चुका हूँ, दोबारा नहीं बताऊंगा, बस ऐसे ही बना रहा हूँ। ये उत्तरी बस्तर, नीचे आपका दक्षिणी बस्तर, ठीक है। फिर ये आपका नारायणपुर, बीजापुर, फिर ये आपका दंतेवाड़ा और सुकमा, ये आपका कोंडागांव, ठीक है। फिर ये आप लोग का क्या हो गया दुर्ग संभाग में ऊपर में कवर्धा मतलब कबीरधाम, फिर ये आपका बेमेतरा, दुर्ग और बालोद, ये आपका हो गया बलौदा बाजार, ये नीचे आप लोग का क्या हो गया धमतरी हो गया, ठीक, ऊपर में रायपुर हो गया, और बीचों बीच से हो गया आप लोग का महासमुंद और गरियाबंद, ठीक है। ये फिर यहाँ से आप लोग को याद रखना है मुंगेली याद रखना है, फिर बिलासपुर याद रखना है, बिलासपुर क्या देखोगे इधर आप लोग को याद रखना है रायगढ़ याद रखना है, रायगढ़ के ऊपर भी बगल में जस्ट उसके पश्चिम में कोरबा और जांजगीर चांपा याद रखना है, ठीक है। इतना याद करते चलना है। उसके बाद इधर देखो ये आप लोग का हो गया बस्तर सरगुजा, सरगुजा के ऊपर में हो जाएगा आप लोग का बलरामपुर, नीचे हो जाएगा जशपुर, और ये आप लोग का हो जाएगा सूरजपुर, और ये कोरिया, ठीक, कोरिया हो जाएगा। ये सत्ताईस जिला और अट्ठाईस जिला याद रखना है आप लोग को, ठीक है। ये जीपीएम आप लोग का, ठीक है। ये अट्ठाईसवां जिला, अट्ठाईसवां जिला क्या है आप लोग का गौरेला पेंड्रा मरवाही, किससे अलग करके बनाया था, बिलासपुर से अलग करके बनाया था, ठीक है, ये याद रखना है। तो अब देखो ये जो हम लोग का उनतीसवां, तीसवां, इकतीसवां, बत्तीसवां, तैंतीसवां कहाँ कहाँ से बना। यहाँ पर आप लोग जाओगे घूमने राजनांदगांव, कहाँ जाओगे, राजनांदगांव। राजनांदगांव हमारे छत्तीसगढ़ के कौन से दिशा में है, पश्चिम दिशा में। हमें पश्चिम से जाना है पूर्व, कहाँ जाना है, पश्चिम से जाना है पूर्व जाना है, ऐसे कहाँ जाना है, पश्चिम से पूर्व। तो पश्चिम में हम लोग कहाँ पास है, राजनांदगांव में है। कहाँ है जी, राजनांदगांव में है, पश्चिम के राजनांदगांव में है।
राजनांदगांव।
तो राजनांदगांव से हमें जाना है रायगढ़, कहाँ जाना है, रायगढ़।
रायगढ़।
पश्चिम से हमें पूर्व की तरफ रायगढ़ जाना है, ठीक है। फिर यहीं से हमें क्या करना है, वापस आना है। फिर यहीं से क्या करना है, वापस हमें फिर हमें कहाँ जाना है, राजनांदगांव आ जाना है। क्या बोला मैं, सबसे पहले हमें राजनांदगांव जाना है, राजनांदगांव से फिर कहाँ जाना है, रायगढ़ जाना है, रायगढ़ के बाद फिर कहाँ जाना है, फिर राजनांदगांव वापस आना है। फिर राजनांदगांव जैसे वापस आएंगे तो हमें चिरमिरी जाने का मन करेगा ऊपर, तो इसके ऊपर हम लोग चले जाएंगे। इसके ऊपर में है आप लोग का कोरिया, ठीक है। हमें उसके बाद राजनांदगांव से जैसे ही वापस आएंगे तो फिर कहाँ जाएंगे, कोरिया जाएंगे, ठीक है। फिर जैसे कोरिया जाएंगे तो कोरिया से वापस होकर के हम लोग आएंगे आपका जांजगीर चांपा आ जाएंगे। कहाँ जाएंगे, जांजगीर चांपा आ जाएंगे, ठीक है। जांजगीर चांपा आ जाएंगे जस्ट रायगढ़ के नीचे, ठीक है ना, रायगढ़ के बगल में जांजगीर चांपा आ जाएंगे। सबसे पहले क्या बोला मैं, राजनांदगांव जाएंगे, राजनांदगांव जाएंगे तो फिर पूर्व की दिशा में कहाँ निकलेंगे, रायगढ़ निकलेंगे। जैसे ही रायगढ़ निकलेंगे तो उसके फिर वापस आ जाएंगे हम लोग, फिर वापस आ जाएंगे कहाँ, राजनांदगांव। तो फिर राजनांदगांव से ऊपर कहाँ घूमने जाएंगे, कोरिया जाएंगे, ठीक है। फिर कोरिया से कहाँ वापस आना है हमें, जांजगीर चांपा है, ठीक है। तो देखो इसी को हम लोग उनतीसवां, तीसवां, इकतीसवां, बत्तीसवां, तैंतीसवां, सबसे पहले कहाँ गए हम लोग, राजनांदगांव। तो राजनांदगांव से नीचे को अलग करके, किससे अलग करके, नीचे से अलग करके, राजनांदगांव के नीचे से अलग करके बना आप लोग का मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी, ठीक है। हमारे छत्तीसगढ़ का उनतीसवां जिला बना मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी। क्या याद रखोगे, मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी, ठीक है। मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी किससे अलग अलग होकर बना, राजनांदगांव से अलग होकर बना, ठीक है। राजनांदगांव से अलग होकर बना, राजनांदगांव, राजनांदगांव से अलग होकर क्या बना, मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी बना, ठीक है। कौन सा जिला, उनतीसवां जिला। उसके बाद फिर हम लोग कहाँ गए, राजनांदगांव से
रायगढ़।
रायगढ़ से अलग करके बनाया गया आपका सारंगढ़ बिलाईगढ़। बिलाईगढ़ को रायपुर भाटापारा से, बलौदा बाजार से लिया गया है। बलौदा बाजार से किससे लिया गया है, बिलाईगढ़ को, ठीक है। बिलाईगढ़ को बलौदा बाजार से लिया गया है, आप लोग को याद रखना। तो रायगढ़ और बलौदा बाजार से अलग करके क्या बनाया गया, सारंगढ़ बिलाईगढ़ बनाया गया, ठीक है। तो यहाँ पर याद रखना रायगढ़ के साथ एक और छोटा सा जिला कौन बना, बलौदा बाजार जो था, तो बलौदा बाजार से किसको लिया गया, बिलाईगढ़ से, ठीक है। बलौदा, बलौदा बाजार, और बलौदा बाजार से ब, ब से बिलाईगढ़ को लिया गया, ठीक है। तो रायगढ़ और बलौदा बाजार से अलग करके किसको बनाया गया, तीसवा जिला आप लोग का सारंगढ़ बिलाईगढ़, ठीक है।
सारंगढ़
बिलाईगढ़ याद रखना है, सारंगढ़ बिलाईगढ़। ये सारंगढ़ बिलाईगढ़ हमारे छत्तीसगढ़ का तीसवा नया जिला है, ठीक है। उसके बाद हम लोग कहाँ देखो रायगढ़ गए थे, फिर रायगढ़ गए थे तो फिर कहाँ गए थे, वापस आ गए थे। फिर रायगढ़ से फिर वापस कहाँ आए थे हम लोग, राजनांदगांव। तो फिर हम लोग राजनांदगांव आएंगे वापस, तो राजनांदगांव के नीचे को पहले हम लोग डिवाइड किए थे, अब ऊपर को डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो अब राजनांदगांव के ऊपर से अलग करके बना दिया गया एक और नया जिला, हमारे छत्तीसगढ़ का इकतीसवां जिला खैरागढ़ जिला, खैरागढ़ छुही खदान, ठीक है, गंडई, खैरागढ़ छुही खदान गंडई आप लोग का छत्तीसगढ़ का इकतीसवां जिला बना, ठीक है। यहाँ पर एक देवव्रत क्या था, राजा था जो कि विधायक था, इसका डेट हो जाने के कारण 2022 में ही से तो तत्काल क्या हुआ, डेट हुआ, तो वहाँ एक उपचुनाव हुआ। उपचुनाव में आपका यशोदा जो है क्या विधायक बनी, यशोदा वर्मा, यशोदा वर्मा यहाँ विधायक बनी। तो जैसे ही केंद्र सरकार की सरकार बनी तो उसके बाद तो तुरंत खैरागढ़ में सोलह अप्रैल को क्या किया, घोषणा किया, और 18 अप्रैल को अधिसूचना जारी करके आपका नौ तीन सितंबर, ठीक है, तीन सितंबर को इसको क्या कर दिया, घोषणा कर दिया था, घोषणा नहीं गठन कर दिया था, निर्माण कर दिया गया था, ठीक है। इतना याद रखना है आप लोग को ये खैरागढ़ के बारे में। तो उनतीसवां जिला बोलो, हाँ एक को बोलना, ठीक है, एक एक को बोल जाना।
मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी।
उनतीसवां जिला
मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी।
तो एक है, ठीक है, चलो। उनतीसवां जिला मोहला मानपुर, तीसवां जिला सारंगढ़ बिलाईगढ़, ठीक है, खैरा, और इकतीसवां जिला खैरागढ़, ठीक है, इतना ही बोलना, मोहला मानपुर, सारंगढ़ बिलाईगढ़ और खैरागढ़, ठीक है।
खैरागढ़।
उनतीसवां जिला, तीसवां जिला, इकतीसवां जिला खैरागढ़।
मोहला मानपुर। सारंगढ़। खैरागढ़।
अब देखो बत्तीसवां जिला और तैंतीसवां जिला, तो हम लोग वापस आ गए थे कहाँ, राजनांदगांव में।
राजनांदगांव।
तो फिर राजनांदगांव से कहाँ गया था पहले मैं, ऊपर गया था, ठीक है, ऊपर गया था।
कोरिया।
तो ऊपर में आप लोग याद रखना कोरिया से, कोरिया से अलग करके बना आप लोग का मनेन्द्रगढ़, मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर। एमसीबी याद रखना है आप लोग को, एमसीबी जो कि हमारे छत्तीसगढ़ का सबसे छोटा अभी नया जिला है, ये छत्तीसगढ़ का सबसे नया छोटा जिला। और छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा जिला कौन बन गया है नए जिलों के निर्मित होने के बाद? कोरबा छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा जिला बन गया है, यही याद रखना है। तो मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, क्या याद रखोगे, भरतपुर याद रखोगे, मनेन्द्रगढ़, ठीक है, मनेन्द्रगढ़, ठीक है, मनेन्द्रगढ़ याद रखना हमारा छत्तीसगढ़ का बत्तीसवां जिला। तैंतीसवां जिला याद रखना है। फिर हम कहाँ आए थे, कोरिया से नीचे जांजगीर चांपा, आपके जांजगीर चांपा जिला से अलग करके बनाया गया था तैंतीसवां जिला सक्ती, ठीक है। तो देखो मोहला मानपुर किससे अलग करके बनाया गया, राजनांदगांव। सारंगढ़ बिलाईगढ़ किससे अलग करके बनाया गया, रायगढ़ और बलौदा बाजार से, ठीक है। और आप लोग खैरागढ़ किससे कर बनाया गया, राजनांदगांव से, ठीक है। और मनेन्द्रगढ़ किससे अलग करके बनाया गया? कोरिया से। और आप लोग का सक्ती किससे बनाया गया? जांजगीर चांपा से बनाया गया। इस प्रकार हमारे छत्तीसगढ़ के तीन संभागों के अंतर्गत आने वाले जिला राजनांदगांव से अलग करके उनतीसवां जिला मोहला मानपुर और राज और आपका रायगढ़ और बलौदा बाजार से अलग करके तीसवां जिला सारंगढ़ बिलाईगढ़ और आपका ये राजनांदगांव से अलग करके इकतीसवां जिला खैरागढ़ छुई खदान गंडई और आपका छत्तीसगढ़ से फिर आप लोग का बत्तीसवां नया जिला बनाया गया मनेन्द्रगढ़ को, कोरिया जिला से अलग करके बत्तीसवां जिला बनाया गया मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी भरतपुर और उसमें का आपको जंजगीर जांजगीर चांपा से अलग करके तैंतीसवां जिला बनाया गया आपका सक्ती। उनतीसवां, तीसवां, इकतीसवां, बत्तीसवां, तैंतीस, मोहला मानपुर, सारंगढ़, खैरागढ़, मनेन्द्रगढ़ और सक्ती। ये हो गया आप लोग का क्रम के अनुसार। अगर इसी क्रम के अनुसार हम लोग देखें तो आप लोग देखो ये हो गया आप लोग का निर्माण हो गया। अब देखो इसमें घोषणा कब हुआ ये देखो, ठीक है, घोषणा याद रखना आप लोग, घोषणा, घोषणा कब जारी हुआ ये याद रखना है, ठीक है। अधिसूचना याद रखना, अधिसूचना, ठीक है। अधिसूचना के बाद याद रखोगे आप लोग शुभारंभ या गठन, ठीक है, गठन याद रखोगे, ठीक है। पहले घोषणा याद रखना है, घोषणा के बाद क्या याद रखोगे? अधिसूचना याद रखोगे, या अधिसूचना के बाद गठन याद रखोगे, ठीक है। इतना याद करते चलना है। चलो देखो सबसे पहले हम लोग देखते हैं घोषणा, ठीक है। सबसे पहले क्या देखेंगे? घोषणा। छत्तीसगढ़ में क्या है हमारा पांच नए जिला, ठीक है, छत्तीसगढ़ में पांच नए जिले, ठीक है, ये है। चलो देखो छत्तीसगढ़ में पांच नए जिले, तो छत्तीसगढ़ में पांच नए जिले पहले क्या देखेंगे? घोषणा। तो हमारे मुख्यमंत्री, ठीक है, हमारे मुख्यमंत्री भूपेश काका ने क्या किया था? चार नए जिलों का घोषणा किया था। डेट याद रखना है आप लोग को, ठीक है, पंद्रह अगस्त 2021। क्या याद रखोगे? पंद्रह अगस्त 2021। पंद्रह अगस्त 2021 को हमारे मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने चार नए जिलों की घोषणा किया था। वो चार नए जिला क्या क्या है देखो, खैरागढ़ को छोड़ दो, खैरागढ़ को छोड़ दो, बाकी मोहला मानपुर, सारंगढ़, मनेन्द्रगढ़ और सक्ती चारों जिले का घोषणा किया था कब? पंद्रह अगस्त 2021 को, ठीक है। तो पंद्रह यहाँ पर लिख लो, मोहला मानपुर कब हुआ? पंद्रह अगस्त 2021 को, ठीक है। सारंगढ़ बिलाईगढ़ कब बना, मतलब घोषणा कब हुआ? पंद्रह अगस्त 2021 को। खैरागढ़ की घोषणा तो नहीं हुआ, छोड़ दो इसको, ठीक है। मनेन्द्रगढ़ का घोषणा कब हुआ?
पंद्रह अगस्त दो हज़ार
पंद्रह अगस्त 2021 को। सक्ती जिले का घोषणा कब हुआ था? पंद्रह अगस्त 2021 को। ये सभी याद रखना है आप लोग को, पंद्रह अगस्त 2021 में चार नए जिलों की घोषणा, ठीक है। खैरागढ़ का याद रखना घोषणा का डेट आपको 16 अप्रैल को, ठीक है। कब याद रखोगे? 16 अप्रैल 2022 याद रखना है, ठीक है। ये 2022 में ही घोषणा हुआ और 2022 में ही ये अधिसूचना जारी हुई और 2022 में नए जिला बनने वाला आप लोग का इकतीसवां जिला बनने वाला छत्तीसगढ़ का ठीक, खैरागढ़ जिला है। इतना हो गया, ये आप लोग का इतना घोषणा हो गया। अब देखते हैं अधिसूचना, हमें याद रखना है 15 अगस्त 2021 याद कर लेना, ठीक है, चार नए जिलों की घोषणा। अब एक और डेट याद रखना है आप लोग को, 20 अक्टूबर 2021। क्या याद करोगे?
बीस अक्टूबर
20 अक्टूबर 2021। तो 20 अक्टूबर 2021 में तीन नए जिलों की क्या किया गया, अधिसूचना जारी हुई। कितने जिले की अधिसूचना जारी हुई?
तीन है।
तीन नए जिले की, ठीक है। तो तीन नए जिले की अधिसूचना जारी हुई थी। इसमें का आप लोग, ये आप लोग दो को भूल जाओ, खैरागढ़ को भूल जाओ और आप मनेन्द्रगढ़ को, ठीक है, ये खैरागढ़ और मनेन्द्रगढ़ को भूल जाओ। बाकी तीन नए जिलों की अधिसूचना कब जारी हुई? 20 अक्टूबर 2021 को। तो देखो 20 अक्टूबर 2021 को मोहला मानपुर क्या हुआ? 20 अक्टूबर 2021, 20 अक्टूबर 2021 को अधिसूचना जारी हुई मोहला मानपुर की, ठीक है। उसके बाद सारंगढ़ बिलाईगढ़ का पूछ देगा, तो सारंगढ़ बिलाईगढ़ जिले का अधिसूचना कब जारी हुआ? 20 अक्टूबर 2021, ठीक है। अब देखो खैरागढ़ जिले की अगर अधिसूचना पूछ देगा तो जस्ट एक दिन बाद, एक दिन बाद क्या आ जाएगा? 18 अप्रैल। 18 अप्रैल को इसका क्या हुआ था? अधिसूचना जारी हुआ था, ठीक है, अधिसूचना जारी हुई थी, ठीक है, 18 अप्रैल 2022 में ही, ठीक है। इतना हो गया। इसमें तीन अधिसूचना बताया था 20 अक्टूबर को, 20 अक्टूबर 2021 का आप लोग का हो गया मोहला मानपुर, फिर हो गया आप लोग का ये सारंगढ़ बिलाईगढ़, और आपका आ जाएगा नीचे से याद रखना 20 अक्टूबर 2021, ठीक है, 2021 में आप लोग का सक्ती जिले का क्या अधिसूचना जारी हुई थी, तो जिसमें का बच गया मनेन्द्रगढ़।
दो हजार
मनेन्द्रगढ़ का डेट याद रखना आप लोग 11 नवंबर 2021, ठीक है। मनेन्द्रगढ़ जिले का, मनेन्द्रगढ़ जिला का जो अधिसूचना जारी हुई थी 11 नवंबर 2021, ठीक है। एकमात्र ऐसे जिला जो 11 नवंबर 2021 का अधिसूचना जारी हुआ था, बत्तीसवां जिला मनेन्द्रगढ़ की, ठीक है। आप लोग का तैंतीसवां जिला पे याद रखो, देखो आप लोग उनतीसवां, तीसवां, इकतीसवां, बत्तीसवां, तैंतीसवां भूलना मत, ठीक है, क्रम से याद ही कर लेना, ठीक है। चलो देखो तो उनतीसवां जिला
मोहला मानपुर
मोहला मानपुर सारंगढ़
मानपुर, तीसवां जिला
सारंगढ़
बिलाईगढ़ खैरागढ़
इकतीसवां जिला, बत्तीसवां जिला,
खैरागढ़ मनेन्द्रगढ़
मनेन्द्रगढ़ सक्ती।
तैंतीसवां जिला सक्ती।
सक्ती।
इतना याद करते चलना है क्रम के अनुसार। अब देखते हैं इस पांचों जिलों का गठन, ठीक है। आप लोग को ट्रिक याद रखना है, देखो बेस्ट ट्रिक बताता हूँ। यहाँ पर शुरू में दो याद रख लेना, ठीक है, नीचे दो में तीन याद रख लेना और नीचे के दो में नौ याद रख लेना, ठीक है। ये सभी में 2022 भी याद रख लेना। तो दो में क्या ट्रिक है, पहले मोहला मानपुर में याद रखना, दो सितंबर को, दो सितंबर 2022, दो सितंबर 2022 में को मोहला मानपुर जिले का घोषणा हुआ, मतलब गठन हुआ।
पूछ देगा मोहला मानपुर जिले का गठन कब हुआ, तो आप लोग बताओगे मोहला मानपुर, ये मोहला मानपुर आप लोग अम्बागढ़ चौकी जिले का गठन 2 सितंबर 2022 को हुआ। ठीक है, उसके बाद याद रखना है आप लोग को सारंगढ़ बिलाईगढ़, सारंगढ़ बिलाईगढ़ और खैरागढ़ दोनों के लिए तीन लिखा हूँ, तो याद रखना इसको 3 सितंबर 2022, 3 सितंबर 2022 को क्या हुआ था, इसका शुभारंभ हुआ था, गठना हुआ था, ठीक है, मतलब गठन हुआ था। ठीक है, कि कौन से जिले का, सारंगढ़ और खैरागढ़ का गठन हुआ था 3 सितंबर 2022 में। नीचे में क्या लिखा हूँ, 9, ठीक है, इसको 9 मान लेना, 9 सितंबर, ठीक है, 9 सितंबर 2022 को आपके मनेंद्रगढ़ जिला और सक्ती जिले का गठन हुआ था, 9 सितंबर 2022। इस प्रकार आप लोग का पांच नए जिलों की क्या क्या हुआ, घोषणा हुआ, अधिसूचना हुआ और उसका गठन हुआ। ठीक है, इतना याद करते चलना है आप लोग को, आजकल इतना ही। ठीक है, चलो इतना याद करते चलना। Best of luck.
Thank you sir.